इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें हमारी न्यू वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
मित्रों, Digvijay Desh ki aawaz में आपका बहुत बहुत स्वागत है। जैसा कि आप जानते हैं, दिग्विजय एक स्वास्थ्य श्रृंखला का प्रकाशन कर रहा है जिसमें विभिन्न रोगों के नामी गिरामी विशेषज्ञों से आपको रूबरू कराते हैं। आज फिर हम महिलाओं की अवस्था से जुड़ी एक स्थिति जिसे मीनोपॉज कहते हैं, एक स्टेज, उस पर चर्चा करने के लिए एक बहुत ही सीनियर स्त्री रोग विशेषज्ञ जो कि MBBS MS हैं। 8 वर्ष तक इन्होंने लीबिया में उनके सरकार के द्वारा इनको विशेष रूप से बुलाया गया था, वहाँ उन्होंने सेवाएं दी हैं अपनी, स्पेशलिस्ट हैं। और वहाँ से लौटने के बाद इन्होंने महिलाओं के लिए एक स्पेशल क्लिनिक की स्थापना की जिसका नाम रखा Sahay mother and child clinic and Medicare centre. Doctor Ashe Sahay अपने एरिया में बहुत ही लोकप्रिय हैं, महिलाओं में इनका बड़ा सम्मान है। ये केवल पैसे के लिए काम नहीं करती, ये बहुत सी गरीब महिलाओं का इलाज मुफ्त में भी कर देती हैं, अपनी राय सलाह यूं ही दे देती हैं। तो एक जो चिकित्सक का फ़र्ज़ होता है मानवता की सेवा करना, वो इनमें कूट कूट कर भरा है। तो आइए आज की समस्या पर इनसे चर्चा करते हैं। डॉक्टर आशे, आपका हमारे वेब चैनल Digvijay Desh ki aawaz में बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्कार मधु जी, बहुत बहुत धन्यवाद, आपने इतना अच्छा मेरा इंट्रोडक्शन दिया और आपसे मुखातिब होती हूँ और बाकी जो आपके व्यूअर्स हैं इस चैनल के, उनको भी मेरा नमस्कार।
डॉक्टर आशे, आप जानती हैं कि मीनोपॉज महिलाओं के जीवन में एक ऐसी अवस्था है जब वो काफ़ी मानसिक ट्रॉमा से गुजरती हैं। तो ये मीनोपॉज क्या है?
देखिए मधु जी, ये अपनी जो सुनने वाले हैं, देखने वाले हैं, उन सबको ये बताऊं कि उनको मीनोपॉज एक जो लेडी का मेंस्ट्रुअल साइकिल है, एक उसकी एक लाइफ का जो साइकिल है उसकी एक उसमें एक कड़ी है। जैसे कि स्टार्ट होता है 13 साल से हर बच्ची का मेंसेस स्टार्ट होता है, उसके बाद फिर वो आगे बढ़ती है, उसके बाद उसकी शादी होती है, बच्चे पैदा होते हैं, उसके बाद ये जो साइकिल है, जो मेंसेस का ये स्टेजेस हैं, ये धीरे धीरे करके ख़त्म होती हैं।
स्टेजेस हैं।
और नॉर्मली सब पेशेंट, ज़्यादातर लेडीज़ का 45 से 50 साल के बीच में ये जो माहवारी आने का सिस्टम है ये बंद हो जाता है।
जी।
तो ये जो माहवारी आने को बंद होना, जो माहवारी का बंद होना है, उसको इंग्लिश में मीनोपॉज बोलते हैं।
जी।
तो अब ये है कि अब इसमें ज़्यादा अवेयरनेस है लोगों में मीनोपॉज के बारे में, क्योंकि पहले ये था कि जो फीमेल्स की लाइफ एक्सपेक्टेंसी थी, जो उनकी लाइफ थी, वो बहुत जल्दी, औरतों का बहुत ज़्यादा जल्दी जल्दी डेथ हो जाती थी चाइल्ड एज में या किसी बीमारी से या बच्चे पैदा में, तो 40-45 तक ही लेडीज़ ज़िंदा रहती थी, जो कि अब उनकी लाइफ एक्सपेक्टेंसी बहुत ज़्यादा हो गई है, 60, 65, 67 तक लोगों की लाइफ एक्सपेक्टेंसी है।
जी।
तो जो एक लेडी है उसका एक बहुत एज का एक 1/3 पार्ट जो है वो मीनोपॉज में होता है। 45 में उसका मेंसेस बंद हो गया, उसके बाद वो 20-25 साल एक अपने अलग बिना मेंसेस के दौर में गुजरती है।
दौर में
तो इसलिए मीनोपॉज की जो बहुत सारी प्रॉब्लम्स हैं वो अब आगे आई हैं। डॉक्टर्स भी उसके में ज़्यादा ध्यान देते हैं, पेशेंट भी उसमें ध्यान देता है, वो अपनी प्रॉब्लम्स जो है लेके वो डॉक्टर के पास जाता है। तो इसलिए इसकी अवेयरनेस थोड़ी सी अब ज़्यादा हुई है।
नहीं, जैसे अब आपका तो 30 वर्षों का आपकी प्रैक्टिस है, तो इस तरह के किस तरह के केस आपके पास आते हैं?
देखिए, ज़्यादातर हम मीनोपॉज, हम उस लेडी को कहेंगे कि इसका मीनोपॉज हो गया जब उसको पूरे 1 साल तक बिल्कुल भी पीरियड्स, माहवारी नहीं आएगी, तब हम उसको बोलते हैं कि भाई हाँ आपका मीनोपॉज हो गया। बट मीनोपॉज को भी हम 3 स्टेजेस में डिवाइड करते हैं। एक तो प्री मीनोपॉजल स्टेज होती है जिसमें कि 42-43 इयर्स की एज से उनका पीरियड गड़बड़ होने लगता है, या तो बहुत जल्दी जल्दी आएगा या बहुत देर में आएगा या बहुत ज़्यादा आएगा या फिर दर्द होने लगेगा, जो उसका नॉर्मल सिस्टम है वो गड़बड़ हो जाता है।
जी। जी।
उसके बाद बहुत सारे पेशेंट्स को धीरे धीरे करके अपने आप जाने लगता है, मतलब कभी 2 महीने में आएगा, फिर कभी 1 दिन 2 दिन होके थोड़ा थोड़ा होके बंद हो जाएगा। कई सारे पेशेंट्स ऐसे होते हैं जिनको कि बहुत ज़्यादा आना शुरू होता है, मतलब आपको 10 दिन में 15 दिन में बहुत ज़्यादा ज़्यादा ब्लीडिंग आ रही है, वो भी एक इरेगुलरिटी का सिस्टम है।
जी।
तो ये जो गड़बड़ी जब शुरू होती है तब हम इसको प्री मीनोपॉजल स्टेज बोलते हैं। फिर अगर किसी वजह से अपने आप जब बंद हुआ महीना और 1 साल तक बिल्कुल भी महीना नहीं आया तो उसको हम बोलेंगे मीनोपॉज हो गया।
जी।
और उसके आगे की जो स्टेज है वो पोस्ट मीनोपॉजल स्टेज है। तो इसलिए ये अलग अलग इस तरह से, और हर एक जो स्टेज है उसके अपने अपने अलग सिम्टम्स हैं, अपनी अपनी अलग परेशानियां हैं।
ये तो जो जैसे कि मीनोपॉज हो गया से, तब क्या उन्हें मन में ये फीलिंग आती है कि अब तो मैं बूढ़ी हो गई, ऐसा है क्या साइकोलॉजिकल?
हाँ, साइकोलॉजिकली मेरे ख्याल से ये इंडियंस में तो बहुत ज़्यादा, इंडियन लेडीज़ में ये शायद पहले से माइंडसेट था कि भाई पीरियड बंद हो गया तो अब हम बूढ़े हो गए, हमें ये काम नहीं करना है, हमें अच्छे कपड़े नहीं पहनने, हम एक स्टेज पे आ गए, बुढ़ापा आ गया। एंड जो कि बहुत ज़्यादा टॉक अब मैं लोग कभी नहीं करते थे कि सेक्सुअली एक्टिव भी रहेंगे या नहीं रहेंगे, या कुछ मतलब अच्छे पहनेंगे तो लोग कहेंगे अरे भैया 45 साल की 50 साल की होगी, बूढ़ी होगी, अभी भी इतना ड्रेसअप करती है।
हाँ हाँ, बूढ़ी घोड़ी लाल लगाम, पहले एक कहावत थी।
हाँ, पहले ये कहावत थी। तो वो सब चीज़ें अभी बहुत सारे चेंजेस आए हैं लाइफ में, क्योंकि जब आजकल शायद महिलाएं ये सोचती हैं, या मुझे ऐसा लगता है कि महिलाओं को सोचना चाहिए कि 45-50 में पीरियड ख़त्म हो गया हमारा, बहुत सारे हमारे झंझट ख़त्म हो गए, अब हम एक लाइफ को अलग नेक्स्ट स्टेप में जाएं, अपने लिए जो हम चाहते हैं, जिस तरह ड्रेस करना चाहते हैं, जो हम एक्सरसाइज चाहते हैं, जो हम घूमना चाहते हैं, वो सब हम अपना काम आगे का करें।
नहीं तो ये मीनोपॉज से शरीर में क्या कमी आती है ओवरऑल,
नहीं, ओवरऑल तो देखिए, एक तो जिनका वो कैटेगरी है जिनको बहुत ज़्यादा पहले से ही बहुत एक्सेसिव ब्लीडिंग होती है और उनको वीकनेस हो जाती है, कमजोरी होने लगती है, वो एक अलग कैटेगरी है विमेन की।
कि बाद में आपको वीकनेस बनी रहेगी?
बनी रहेगी अगर आप उसमें अपना केयर नहीं करेंगी, अपने डाइट का, अपना हीमोग्लोबिन बढ़ाने का, अपने शरीर को स्वस्थ नहीं रखेंगी तो वो कैटेगरी ऐसी है जिनके लिए मैं स्पेशली कहना चाहती हूँ कि उनको ज़रूर अपने चिकित्सक के पास जाके दिखाना है, क्योंकि ज़्यादातर लोग ये समझते हैं ये इरेगुलर हो रहा है, ज़्यादा आ रहा है, अभी हमारा मेनोपॉज होने वाला है इसलिए गड़बड़ है, बट ऐसा नहीं है, क्योंकि ये टाइम है जब बहुत सारी लेडीज़ डेवलप करती हैं, उनके फाइब्रॉइड्स हो जाते हैं जिसको हम रसौली बोलते हैं, अलग तरह की सिस्ट हो जाती हैं, ये कैंसर्स होते हैं, ये यही एज ग्रुप है जो ये वाले सिम्टम्स पेशेंट लेके आता है।
जी। जी। मतलब जो मेनोपॉज के दौरान पहले या बाद में कैंसरस भी हो सकता है।
पहले कैंसरस भी हो सकता है। तो ये अगर आपको स्पेसिफिकली आपके अगर बच्चे हो गए, आपके 12, 14, 15 साल हो गए बच्चे हो गए, उसके बाद आपको कोई प्रॉब्लम नहीं हुई है, बट सडनली आपको ऐसा लगता है कि अब मेरा गड़बड़ होने लग गई है, मेरा ब्लीडिंग ज़्यादा होने लग गया या मुझे डिस्चार्ज होने लग गया, कुछ गड़बड़ है, तो इसमें ज़रूरी है हर महिला को 45 to 50 के बीच में कि वो अपने डॉक्टर के पास जाए, अपना एक चेकअप ज़रूर कराना है, गायनी चेकअप ज़रूर कराना है।
मतलब क्या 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 रेगुलर चेकअप लेडीज को कराना चाहिए गायनी का?
बिल्कुल लेडीज़ को है कि 45 इयर्स के बाद हम हर पेशेंट को कहते हैं कि 2 साल में या 3 साल में एक बार ज़रूर आप अपना अल्ट्रासाउंड कराइए, जिसमें कि आपको पता लगे कि आप पे कोई रसौली या कोई आपके सिस्ट तो नहीं बन रहे हैं।
अच्छा।
और एक टेस्ट होता है पैप स्मीयर जिसको कहा जाता है, जिसमें कि अंदर से जो भी डिस्चार्ज लिक्विड आ रहा है उसका टेस्ट होता है।
जी
ये कैंसर के लिए होता है टेस्ट, और एक जनरल स्क्रीनिंग है ये।
जी।
तो पेशेंट को कहा जाता है कि भी 2 साल में कभी भी आप ज़रूर जाके डॉक्टर के पास अपना चेकअप कराएं, जो आपको परेशानी है वो डॉक्टर से बात।
मीनोपॉज का ब्रेस्ट कैंसर से भी कोई ताल्लुक है?
देखिए, मीनोपॉज के समय ब्रेस्ट में भी लम्प्स आ सकते हैं, तो उसमें गांठें आ सकती हैं। तो लेडीज़ को हम ज़रूर कहते हैं कि भाई सेल्फ एग्जामिनेशन ब्रेस्ट का ज़रूर करना है, हर लेडी को ज़रूर देखना है कि हमारे कोई गांठें तो नहीं हो रही हैं, कोई डिस्चार्ज तो नहीं आ रहा ब्रेस्ट में, कोई पेन तो नहीं हो रहा है, क्योंकि 45 प्लस में ही ज़्यादातर पिकअप होता है तो जिस तरह का कैंसर है, ब्रेस्ट है या कुछ है।
तो जैसे आपने थोड़ी देर पहले कहा कि मीनोपॉज़ के बाद लेडीज सोचती हैं कि अब मैं सेक्सुअली तो बेकार हो गई, इसमें कितनी सच्चाई है?
नहीं देखिए, मीनोपॉज के एक बहुत सेट सिम्टम्स हैं जिसको एक नॉर्मल वे में जिस लेडी का मीनोपॉज हो गया, उसको कोई एक्सेसिव ब्लीडिंग नहीं हुई, कुछ नहीं हुआ, धीरे धीरे करके 2 महीने 3 महीने में हो के उसका बंद हो गया मीनोपॉज, 1 साल तक उसका पीरियड नहीं आया, तो उस लेडी को हार्मोन्स की डेफिशिएंसी, जो ईस्ट्रोजन हार्मोन है, जो मेन फीमेल हार्मोन है, वो कम हो जाता है, तो उसकी वजह से बहुत सारे सिम्टम्स आते हैं।
जी,
तो उसमें एक सिम्टम ये भी है कि जो नीचे वजाइना में उसमें बहुत ड्राइनेस हो जाती है और उसमें इरिटेशन या फंगल इन्फेक्शंस, ये सब चीज़ें होने लगती हैं। तो इसीलिए पेशेंट्स के दिमाग में कई बार ये इस तरह की फीलिंग होती है कि भाई हम बेकार हो गए या हम एक्टिव नहीं हैं, या इस तरह की फीलिंग हो सकती है पेशेंट।
बट रह तो सकती हैं एक्टिव वो।
हाँ बिल्कुल, अगर वो अपने नॉर्मल अपना ध्यान रखते हैं, अपना क्लीनलीनेस रखते हैं और अपनी एक्टिविटी रखते हैं, योगा वगैरह करते हैं, प्लस गुड डाइट रखते हैं, तो कोई ज़रूरी नहीं है कि हर सिम्टम हर महिला को आए।
अच्छा, सबसे बड़ी बात यह है कि आप मीनोपॉज़ के बाद अपनी डाइट बहुत अच्छी रखो और आप योगा करो, और सबसे बड़ी चीज़ है कि आप मेंटली कैसे हो, आपने इस स्टेज को कैसे लिया?
सबसे बड़ी बात यह है। कैंसर मेंटली कैसे है। हाँ देखिए, क्योंकि 3-4 सिम्टम्स जो मेन मीनोपॉज के हैं, मैं जो बताना चाहती हूँ कि भाई नॉर्मली पेशेंट का ये होता है कि उसको डिप्रेशन है, मूड स्विंग्स जिसको हम बोलते हैं, बहुत ज़्यादा कि भाई अब खुश नहीं रहना, अब हम बच्चे भी, एक तो वो मिडिल एज क्राइसिस भी होती है हर फीमेल के लिए कि बच्चे बड़े हो जाते हैं, बाहर चले गए, कॉलेज में चले गए, शादियाँ हो गई, चले गए, आप हस्बैंड वाइफ रह गए, अगर हस्बैंड वर्किंग है, महिला हाउस वाइफ है, तो उसको फिर कुछ भी एम्प्टी नेस्ट सिंड्रोम जिसको कहा जाता है वो होने लग जाता है कि उसके अलावा फिर उसके पीरियड भी बंद हो गए।
हाँ जी जी जी, हाँ
तो एक तो hot flashes बहुत होते हैं कि बहुत ज़्यादा गर्मी शरीर में होने लग जाती है, बहुत गर्मी है, कभी एकदम night sweats जिसको बोलते हैं, एकदम पसीना आएगा।
हाँ, कभी बहुत गर्मी और कभी
रात में भी फीमेल को ऐसा लगेगा कि मैं एकदम उठी और पूरा तकिया वकिया सब गीला है, एकदम पसीना आ गया। ये हार्मोनल चेंजेस हैं। इसके अलावा जो है आपके कार्डियोवैस्कुलर चेंजेस हो सकते हैं, बहुत हार्ट डिजीज़ के लिए भी आप प्रोन हो जाते हैं। पहले जो यंग महिलाएं हैं उसमें हार्ट अटैक नहीं होता है, कम होता है बहुत ज़्यादा, बट एक बार मेनोपॉज हो गया तो वो भी, उनको भी हार्ट अटैक के चांसेस बढ़ जाते हैं। इसके अलावा जो है आपके बोन्स में कमी हो सकती है, डेफिशिएंसी होती है, वो हो सकता है।
डेफिशिएंसी, क्या विटामिन कौन सा, सी कम हो जाता है?
नहीं, विटामिन डी डेफिशिएंसी होती है, कैल्शियम की कमी होती है।
हाँ, कैल्शियम की, सॉरी। तो उसके लिए
उसके लिए आपको डाइट लेना है, सब कुछ घूम के डाइट पे आ जाता है कि आपको नहीं, मेडिसिन हम सिर्फ सप्लीमेंट्स, आप कैल्शियम लीजिए और विटामिन D3 लीजिए, क्योंकि विटामिन डी आजकल के इसमें लोग सब कोई धूप में बैठता नहीं है, कोई अपने धूप को एक्सपोजर नहीं देता है, तो 90% चाहे आप मेल देखें, चाहे बच्चा देखें, चाहे फीमेल देखें, सब में विटामिन डी की डेफिशिएंसी होगी।
या मेडिसिन लेनी है, सप्लीमेंट्स लेने हैं आपको? नहीं जी
और विटामिन डी एक ऐसा विटामिन है, वो आपके अगर शरीर में कम है तो आप कितना भी कैल्शियम खाएंगे वो कैल्शियम आपके शरीर में जमा नहीं होगा, अगर सिंपल वे में आप समझेंगे तो। आपको कैल्शियम लेना है, विटामिन डी लेना है। इसके अलावा आप अच्छा डाइट रखिए जिसको सोया कहते हैं। वो सोया में एक चीज़ होती है आइसोफ्लेवॉन्स, जो कि फीमेल्स के लिए बहुत अच्छा होता है, जो ये इसमें hot flashes आते हैं, इन सब चीज़ों में बहुत हेल्प करता है।
जी,
इसके अलावा एक सिम्टम होता है कि यूरिनरी प्रॉब्लम्स बहुत होती हैं फीमेल्स में, कि बहुत बहुत बार बार ऐसा लगेगा कि आपको यूरिन में जाना है, यूरिन इन्फेक्शन है, फंगल इन्फेक्शंस होते हैं, खारिश हो रही है, ये सब जिसको हम,
या खारिश हो रही है, और खारिश केवल शुगर की वजह से नहीं है,
हाँ, ये because आप जो अंदर का लाइनिंग है यूट्रस का, वजाइना का लाइनिंग है, वो ड्राई हो जाता है, हार्मोन्स ख़त्म हो गए तो ड्राई हो गया, तो वहाँ पे बाकी सब और इन्फेक्शंस आने लगते हैं। तो ये कॉमन सिम्टम्स है।
उससे बचने के लिए क्या करें वो डेली, उसमें डेली रूटीन में यूरिन इन्फेक्शन या वेजाइना इन्फेक्शन या खारिश खुजली ना हो, उसके लिए वो क्या, मतलब how to clean.
नहीं, डेली उसमें, हाँ नहीं, नॉर्मल वे में देखिए हम पेशेंट को हमेशा ये कहते हैं कि एक तो पानी बहुत ज़्यादा पीना है, बार बार आपको यूरिन जाना है तो वॉश करना है, क्लीन करके रखना है। इसके अलावा जो है उसमें आप डॉक्टर को एक बार ज़रूर दिखा लीजिए। अगर कोई आपको लग रहा है बहुत ड्राइनेस है तो हम लोग क्रीम अप्लाई करने के लिए देते हैं, इससे ड्राइनेस नहीं रहे। पर जो टॉयलेट्स हैं क्लीन रखना है उसको, और अपना जो अंडरगारमेंट्स हैं उनको आप सफाई रखिए, बेसिकली उससे ही वो रहता है।
तो इसमें जो है जैसे कि आपने बताया कि एक तो आपने बताया कि ये हार्मोनल चेंज आया, इमोशनल आपने बताया कि मूड स्विंग होगा और ये सब होगा, तो और फिजिकल क्या होगा?
हाँ। नहीं, फिज़िकल तो वीकनेस बहुत होती है। पेशेंट्स बहुत सारे ये कंप्लेन करते हैं कि हमें बहुत कमज़ोरी है, हाथ पैरों में दर्द है, चला नहीं जाता, उठा नहीं जाता, मन नहीं करता काम करने का। तो उसमें 50% हो सकता है कि आपका फिज़िकल सिम्टम्स हैं और 50% मेंटल सिम्टम्स।
अच्छा,
तो उसमें ज़्यादातर भी देखिए, मैं अपने सब पेशेंट्स, साइकोलॉजिकल भी बहुत पेशेंट का होता है, क्योंकि उस डिप्रेशन को, उस मेंटल चेंज को आप किस तरह लेती हैं।
मतलब ये साइकोलॉजिकल कहें इसको,
ज़्यादातर हम पेशेंट को समझाने की कोशिश करते हैं कि भाई देखिए ये एक स्टेज है, पास ऑफ हो जाएगी, आपको 2 महीने 4 महीने hot flashes रहेंगे, उसके बाद आपके ठीक हो जाएंगे। तो आपको लग रहा है बहुत गर्मी है, कुछ है, आप कूलर चला लीजिए, पंखे में बैठ जाइए थोड़ी देर, लाइट कपड़े पहनिए और बाहर निकलिए, घूमिए, आ जाइए, ठीक हो जाएगा थोड़ी देर में। लेकिन अगर आप उस चीज़ को बहुत ज़्यादा ले लेते हैं कि मेरे को बीमारी हो गई है, हाँ ये स्टेज है, इसको ये समझना है कि ये मेरा स्टेज है, ये पास हो जाएगा, तो आप खुश रहेंगी।
और जबकि एक स्टेज है, ये बीमारी नहीं है,
अगर आप ये सोचेंगे मुझे बीमारी है, पेशेंट एक डॉक्टर से दूसरे, दूसरे से तीसरे जाता रहता है, उसको कभी-कभी एंटी एंजाइटी, एंटी डिप्रेसेंट्स, ये सब चीज़ें, बहुत सारी चीज़ें दी जाती हैं, क्योंकि आप उस चीज़ को समझते नहीं हैं कि हमारे बॉडी में से ये निकल जाएगा थोड़े दिन में, हमारी बीमारी नहीं है।
मतलब ये इस स्टेज को सहज भाव से नहीं लेते हैं ये।
सहज भाव से नहीं लेते हैं, सहज भाव से नहीं लेते हैं, तो वो पेशेंट्स बहुत परेशान होते हैं।
तो अब जो घर की महिला है, घर की धुरी है, वो कभी चिड़चिड़ा रही है, कभी डिप्रेशन में है, कभी बात ही नहीं कर रही है, कभी गुमसुम लेटी है, तो घर के लोगों का जो उन पे जो दबाव पड़ता है, वो उनको क्या करना चाहिए कि ये चीज़ें सहज भाव से
नहीं देखिए, घर के लोगों को भी समझना थोड़ा ही पड़ेगा कि भाई हाँ ये मूड स्विंग्स है इनके, ये एक स्टेज है, ये एक लाइफ का स्टेज है, तो उनको ज़्यादा कंपनी देनी है, कहीं बाहर लेके जाना है, खुश रखना है, भाई आप थोड़ा सा पढ़िए, कुछ बुक्स लीजिए, कुछ टीवी चैनल देखिए, कुछ अपनी हॉबी डेवलप करिए। सबसे ज़रूरी ये है कि जो शायद आप बचपन से अपने गृहस्थ जीवन में नहीं कर पाए, वो आप उसको डेवलप करिए, क्योंकि अगर आप अपने सिम्टम्स पे बहुत ज़्यादा करेंगे कि मैं भी फोकस करेंगे, तो फिर आप उसको उससे बाहर नहीं निकल पाएंगे।
फोकस करेंगे। हाँ, तो ये सिर्फ एक स्टेज है जो ओवरकम हो जाएगी विद the time.
हाँ, हो जाए तो ठीक हो जाएगा। बट डेफिनेटली हाँ, बहुत पेशेंट्स ऐसे होते हैं जिनको बहुत ज़्यादा hot flashes हैं, दिन भर में कम से कम 20 बार 25 बार ऐसा लग रहा है कि बहुत गर्मी हो रही है, बार बार जाके नहाना है, बहुत हीट होने लगती है। तो ऐसे पेशेंट्स हैं जिनको हमें मेडिसिन देना पड़ता है, हार्मोन्स देने पड़ते हैं, और फिर हार्मोन्स देते हैं उनको 2 महीने 4 महीने साल भर, उनको ज़्यादा मॉनिटरिंग चाहिए होती है, ब्लड प्रेशर दिखवाना पड़ता है बराबर, हार्ट की अपने आप चेकअप कराइए, सब कुछ कराइए उसके लिए।
अच्छा जी।
अगर आपको ज़्यादा डिप्रेशन है तो डेफिनेटली आपको साइकेट्रिस्ट के पास जाके एंटी डिप्रेसेंट्स लेने होते हैं। बट साइकेट्रिस्ट भी आपको ये बोलता है कि आप दवाई लीजिए, बट खुश रहने की कोशिश करेंगी तो आप ज़्यादा जल्दी ठीक होंगी।
और कुछ डॉक्टर साहब, हमारे ग्रामीण भारत की जो महिलाएं हैं उनके लिए कोई एडवाइस?
हाँ देखिए, ग्रामीण महिलाओं को तो अपना इतना ज़्यादा वो अपने उसमें काम में व्यस्त हैं कि उनको बाकी बहुत सारी चीज़ें, उनको सिम्टम्स मेरा ये समझना है कि कंपैरेटिवली कम होते हैं, बट उनको भी लाइफ एक्सपेक्टेंसी अब ज़्यादा हुई है।
पहले अभी जो भी हमारे पास जो हमारा एरिया है क्लिनिक का, उसमें एक तरफ बहुत अच्छी सोसाइटीज़ हैं जहाँ बहुत पढ़ी लिखी महिलाएं आती हैं, और एक तरफ बहुत मेरे पास झुग्गी वाले भी और कम पढ़े लिखे हुए BPL colonies भी हैं, वहाँ से भी महिलाएं आती हैं।
BPL कॉलोनीज भी हैं।
तो वहाँ अगर आप उनको एज पूछेंगे, वो कहेंगे जी हमारा महीना बंद हो गया, बहुत साल हो गए, उम्र कितनी है नहीं पता, बच्चा कितना बड़ा है नहीं पता, नहीं पता। बट अगर उनका आधार कार्ड देखें, पता पड़ा महिला अभी 45 साल की है और वो आपको ऐसी लगेगी कि वो 60 की हो गई,
अच्छा, क्या मीनोपॉज से एज बढ़ जाती है क्या?
क्योंकि एज नहीं बढ़ती है बट उनका लुक बढ़ जाता है, वो अपना ध्यान उतना नहीं रखती, अपने डाइट का ध्यान नहीं रखती, वो मतलब वो वही उस मेंटल स्टेज में है कि हमारा मेनोपॉज हो गया तो हम बूढ़े हो गए, अब हमें कुछ नहीं करना है, अपने लिए कुछ नहीं करना, अपने लिए खाना नहीं है, अपने लिए जीना नहीं है, अपने लिए कुछ भी नहीं करना है।
लुक बढ़ जाता है?
तो वो एक बहुत ज़रूरी है ग्रामीण महिलाओं के लिए भी ये समझना कि भाई अपना ध्यान रखना, अपना डाइट, अपना ध्यान बहुत ज़रूरी है। दूध, हर एक महिला को मैं बोलूँगी दूध प्रोडक्ट्स, कैल्शियम और डॉक्टरी जांच। मीनोपॉज में आप जब भी जाती हैं तीनों चीज़ें बहुत ज़रूरी।
मित्रों, ये हैं डॉक्टर आशे सहाय, जो कि बहुत ही सीनियर स्त्री रोग विशेषज्ञ हैं और इनका 30 इयर्स का इवन मोर इनका एक्सपीरियंस है। आशा है कि इस वार्तालाप से आपकी कुछ मन की गुत्थियां सुलझी होंगी। फिर भी यदि आपका कोई प्रश्न हो तो आप हमें ईमेल के द्वारा या कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। आशी जी ने वादा किया है कि कोई भी किसी भी महिला का प्रश्न देश के किसी भी हिस्से से आता है तो वो उसका मेडिकली जो बेस्ट उसका उपाय होगा वो बताएंगी। तो मित्रों, आज तक के लिए बस इतना ही। मिलते हैं फिर एक और नई शख्सियत के साथ। तब तक के लिए कैमरामैन सुनील गौतम के साथ मधु श्रीवास्तव का नमस्कार।
नमस्कार, नमस्कार मधु जी, बहुत बहुत नमस्कार।
डॉक्टर साहब नमस्कार।
इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें हमारी न्यू वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।